हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं सर्दियों का मौसम चल रहा है और कश्मीर में बहुत ठंड पड़ रही है। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा कि कश्मीर में ठंड से बचने के लिए कांगड़ी कैसे बनाई जाती है और इसको कैसे गर्म किया जाता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये कांगड़ी लेते हैं, तो इसको हम कोयले से भर देंगे। इस कांगड़ी को हमने कोयलों से भर दिया है। कांगड़ी को गर्म करने के लिए एक ख़ास किस्म का मटेरियल बनाया जाता है जो बूरे और राख को मिक्स करके बनाया जाता है। पहला, पहले बूरा जो होता है, जो जहाँ पे ये सा होती है, जहाँ पे ये आरा होता है, तो वो जो उनका, वो वहाँ का बूरा जो निकलता है उसको पहले गर्म, गर्मियों में उसको पहले सुखाया जाता है और उसमें फिर थोड़ा सा, थोड़ी सी राख मिला दी जाती है। लेकिन मेरे पास वो मटेरियल नहीं है, वो राख जो बूरा होता है वो मेरे पास नहीं है। अब मैं दूसरे तरीके से इसको गर्म करूँगा। मैंने एक छाननी ली है जिससे चाय को छानते हैं, तो इसको मैंने गैस पे रख दिया है। तो जैसे ये गर्म होती जाएगी तो कोयले अपने आप गर्म होने लग पड़ेंगे। अब थोड़ी देर में ये बिल्कुल लाल हो जाएंगे। जो बूरा होता है, जो राख और बूरा होता है, उससे काम थोड़ा आसान हो जाता है, क्योंकि जैसे हम बूरा डालते हैं उसको थोड़ी सी एक माचिस की तीली से एक छोटा सा टीका लगा दिया जाता है, जैसे मतलब थोड़ा सा यहाँ जो ट्रे होती है, एग ट्रे, वो जलाकर उसके ऊपर रख दी जाती है, जबकि वो मेरे पास इस वक्त नहीं है। तो आप देख सकते हैं मैंने छाननी में कोयलों को रखकर कैसे गर्म कर रहा हूँ। तो ये एक मिनट में गर्म हो जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, छाननी और कोयले बिल्कुल गर्म हो गए हैं। अब हम इसको कांगड़ी के जो कोयले, कांगड़ी के बीच जो कोयले हैं उनके ऊपर रख देते हैं। थोड़ी सी फूंक मारिए और कोयलों को थोड़ा गर्म कर दीजिए। तो अभी कांगड़ी तैयार नहीं हुई है, क्योंकि इसके ऊपर अब हम थोड़ा सा गर्म राख डालेंगे जो कि हमने पहले ही निकाल कर रख दी हुई है। उस राख को हम उसी छाननी में डालकर गर्म कर देंगे। ये देखिए, हम ना उसी छाननी में थोड़ी राख डालकर उसको गर्म करें, क्योंकि गर्म करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ठंडी राख ऊपर डालोगे तो कांगड़ी बुझ सकती है, और अगर आप ऐसे भी छोड़ दोगे तो कांगड़ी फिर भी बुझ सकती है। आप देखिए, ऐसे भी नहीं छोड़ सकते, इसके ऊपर राख डालना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये राख मैंने इसके ऊपर डाल दी है। तो देख लीजिए आप, कांगड़ी गर्म हो गई है। इसको आप किसी कंबल या फेरन के अंदर से आप रख सकते हैं या रज़ाई में रख सकते हैं, ताकि ये थोड़ी देर में अपने आप गर्म हो जाए।
आजकल ज़्यादा लोग कांगड़ी का इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि आजकल बुखारियाँ आ गई हैं और इलेक्ट्रिक कंबल वगैरह आ गए हैं और ब्लोअर वगैरह भी होते हैं, तो इसलिए लोग कांगड़ी का कम इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये देखिए ब्लोअर होते हैं तो तभी लोग आजकल कांगड़ी का इस्तेमाल कम करते हैं। लेकिन कांगड़ी कश्मीर की एक पहचान है और जब लाइट काफ़ी देर तक चली जाती है, जैसे बर्फ़बारी बहुत ज़्यादा हो गई, ट्रांसफार्मर ख़राब हो जाए, तो फिर ये कांगड़ी का ही हमें सहारा रहता है और कांगड़ी हमें बहुत अच्छी तरह गर्म कर लेती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी? प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks.